नमस्कार मैं हूरा हुलतिवारी और लेकर आया हूँ आपके लिए चंडिगड, हर्याना, पंजाब, हिमाचल और देश-दुनिया कुछ बड़ी खबने चली एक नजड़ डालते हैं ताजा हेड्लाइन्स पर HRD मंत्राले का नाम बदल कर किया शिक्षा मंत्राले केंदर सरकार की नई शिक्षा नीति को मंजूरी अब कोई भी विद्यार थी चल रहे कोर्स के बीच में छोड़ कर दूसरे कोर्स में ले सकता है दाखला चंडिगर से बड़ी खवर रिश्वत मामले में आरोपी मनी माजरा पूर्व एसेचो को भीजा गया बड़ाल जेल अलग बैरक में रखने की याचिका अदालतने की खारिज गरस्तवे भारत की धर्ती वर पहुंचा दुश्मनों का विनाशक राफिल देश में जस्न का माहॉल मारती सुजुकी को 249 करोड रुपे का घाटा एक साल पहले 1435 करोड का हुआ था फायदा पाइस जेट को 807 करोड का नुकसान पंजाब में हर्याना के जिला अदालतों को मिले 50 नए जजज हर्याना में विधायकों का बढ़ेगा रुत्वा लाल बत्ती हटाने के बाद अब लगा सकेंगे जंडी मंडी जिले में 7 करोड पॉजिटिव अस्पताल की एक और करमचारी मिली संक्रमित अब खबर विस्ता पिर पहले पांच मल्टी रोल फाइटर जेट राफेल लांट कर चुके हैं रक्षा विशेशकिक अनुसार इन विमानों के मिलने के बाद भारत की चीन और पाकिस्तान की बड़ी बड़त हासिर हो गई है कोरोना मामारी काल के बीच औस्ट्रेलिया ने अपनी विदेशि स्टडी इंडस्ट्री को प्रमोट और मस्बूत करना शुरू कर दिया है उन्हें आनलाइन आवेदन करने वालों को वीजा जारी करना शुरू कर दिया है विधार्तियों को हिदाय दी गई है कि वह फ्लाइट शुरू होते ही औस्ट्रीलिया पहुंच जाएं नियम उनुसार उनको युनिवर्स्टी ही कुरंचीन करेगी पंजाब एवं हर्याना के जिला अदालतों में जहां जजों की काफी देर से कमी महसूस की जा रही है अब हाई कोट ने जिला अदालतों में पचास नए जज नियुक्त कर दिये हैं इन जजों का चेयन हाल ही में हुआ था शिरोमणी अकाली दल के अध्यक्षरदार सुप्पीर सिंग बादल ने आज लाहौर में अतिहासिक भाईतारु सिंग शहीद स्थान को गुरुद्वारे को मस्जित में बदलने के प्रयासों के लिंदा की है और केंद्र विदेश मंत्री डॉक्टर चैशंकर से आगरह किया है कि वह इस मुद्दे को पाकिस्तान सरकार के समक्ष उठाएं ताकि पवित्र गुरुद्वारे का स्वरूप किसी भी तरह से न वद कर दिया है विस अध्यक्ष ने मंगलवार को स्वर्म मानिन्य के विहानों पर लगाने वाली जंडी को लॉंच किया इमाचर प्रदेश की मंडी जिले में बुद्वार को साथ कोर्ना पॉस्टिव मामले आये हैं इन में से एक जोर्नल अस्पताल का रवीन अगर निवासी सफाई करमचारी दूसरा चचेयोच का टैक्सी चालक है जो पहले पॉस्टिव आइस सेना के जवान को लेकर खराया था जबकि तीसरा बलह के सलवाहन का है देर रात तक चली सांपल चांच में तीनों पॉस्टिव पाए गए हैं अब तक के लिए बस इतना इफिल लोटूंगा आपके लिए देश दुनिया कुछ बड़ी खबरे लेकर तब तक के लिए धन्यवाद ताज़ा अपडेट्स वबड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन धबाना न भूले